नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yojana Online 4u पर। आज फिर आप सभी के लिए एक बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप एक pension लाभार्थी हैं तो आपको बता दें कि pension लाभार्थियों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जिसके अंतर्गत एक सितंबर से पहले pension लाभार्थियों को दो बड़े कार्य कराने अब जरूरी हो गए हैं। साथ ही अगर pension लाभार्थी यह दो बड़े कार्य करा लेते हैं तो सरकार की तरफ से लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में छः हज़ार रुपये pension ट्रांसफ़र की जाएगी। अब यह छः हज़ार रुपये pension सरकार क्यों ट्रांसफ़र कर रही है और किन pension लाभार्थियों को यह pension मिलने जा रही है या फिर pension लाभार्थी छः हज़ार रुपये कैसे अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं, तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम देने जा रहे हैं। चाहे आपकी बुजुर्ग pension हो, divyang pension हो या फिर आप vidhwa pension का लाभ लेते हो, किसी भी प्रकार की pension लेते हैं, आप बन रहेगा हमारे साथ अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, समाज कल्याण विभाग की तरफ से pension लेने वाले लाभार्थियों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही है। pension लाभार्थियों को सरकार की तरफ से छः हज़ार रुपये pension ट्रांसफ़र की जा रही है। हालांकि pension लाभार्थियों को एक सितंबर 2024 से पहले दो महत्वपूर्ण कार्य कराने को कहा है, तभी लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में छः हज़ार रुपये pension ट्रांसफ़र हो पाएगी। अब यह pension किन लाभार्थियों को दी जाएगी, चलिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। चाहे आपकी bujurg pension हो, divyang pension हो या फिर आप vidhwa pension का लाभ लेते हो, यह कार्य सभी pension लाभार्थियों को कराने अनिवार्य हैं। अगर लाभार्थी छः हज़ार रुपये pension अपने अकाउंट में प्राप्त करना चाहते हैं तो कौन-कौन से कार्य कराने होंगे, एक एक कार्य के बारे में हम आपको बताएंगे। बस आप बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। जल्द से जल्द यह कार्य जरूर करा लें, तभी आपको डबल pension मिल पाएगी। अब कार्य क्या कराना है, कार्य नंबर एक यानी कि काम नंबर एक, अब देखिए दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा कि हर प्रदेश सरकार की तरफ से अलग-अलग pension राशि ट्रांसफ़र की जाती है। किसी राज्य में कम pension दी जाती है तो किसी राज्य में अधिक pension दी जाती है। यानी किसी राज्य में हर महीने पंद्रह सौ रुपये pension दी जा रही है, किसी राज्य में एक हज़ार रुपये pension दी जा रही है, तो कुछ राज्य ऐसे भी हैं जिनमें सात सौ पचास रुपये ही pension दी जाती है। अब दोस्तों आपको बता दें कि सरकार की तरफ से छः हज़ार रुपये भी एक राज्य में अभी pension दी जा रही है। हालांकि उसमें तीन हज़ार रुपये pension दी जाती है, लेकिन काफ़ी ऐसे pension लाभार्थी हैं जिनके अकाउंट में सरकार ने छः हज़ार रुपये भी ट्रांसफ़र किए हैं, यानी कि डबल pension जारी की गई है। और आने वाली जो pension है उसमें भी काफ़ी लाभार्थियों को डबल pension ही मिलने जा रही है। अब यह डबल pension कैसे मिलेगी, चलिए उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से pension ट्रांसफ़र कर दी गई है, लेकिन कुछ pension लाभार्थी ऐसे हैं जिन्हें अभी भी pension दी जा रही है। जिन pension लाभार्थियों की pension रुकी हुई है, अब सरकार उन्हें रुकी हुई pension का पैसा जारी करने जा रही है। हालांकि pension लाभार्थियों को सबसे पहले अपने फार्म में करेक्शन कराना होगा, यानी कि जिन pension लाभार्थियों की pension रुकी हुई है वह कमी सबसे पहले लाभार्थियों को तलाशनी होगी। देखिए, हाल ही में सरकार ने pension का पैसा जारी किया है। जिन pension लाभार्थियों को यह pension नहीं मिली है तो आने वाली pension के साथ pension भोगी अपने अकाउंट में छः हज़ार रुपये pension ले सकते हैं, यानी कि तीन हज़ार रुपये इस महीने के और तीन हज़ार रुपये आने वाली pension के लिए पूरे छः हज़ार रुपये pension सरकार ट्रांसफ़र कर सकती है। अब दोस्तों देखिए, आपको बता दें कि सरकार की तरफ से जो पिछली pension जारी की गई है वह जून महीने से ही pension आना शुरू हो चुकी थी। जुलाई महीने में सभी लाभार्थियों के अकाउंट में pension आ चुकी है, लेकिन जिन लोगों की pension रुक गई है उन्हें आने वाली pension के साथ ही रुकी हुई, यानी कि इस महीने की pension भी जो पिछली pension मिली थी वह भी सरकार की तरफ से जारी कर दी जाएगी। छः हज़ार रुपये लाभार्थियों को मिल सकते हैं, लेकिन उन्हें सबसे पहले अपने फार्म में करेक्शन कराना होगा। अगर नाम में गलती है तो नाम सही कराना होगा, एड्रेस में गलती है तो एड्रेस सही कराना होगा। अगर आधार कार्ड में किसी प्रकार की कोई गलती है तो आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन ही pension में डालनी होगी। अगर आधार कार्ड में ही गलती है तो आधार कार्ड को पहले सही कराना होगा। तमाम गलतियाँ सुधारनी होगी, उसके बाद ही लाभार्थियों को रुकी हुई pension मिल सकती है। अब दूसरा बड़ा कार्य क्या कराना है, देखिए काफ़ी ऐसे pension लाभार्थी हैं जो pension लेने के बाद अपने बैंक अकाउंट से लेन देन नहीं करते हैं।
तो ऐसे pension लाभार्थियों को अपने बैंक अकाउंट से एक्टिव रहना चाहिए, क्योंकि अगर लाभार्थी कई महीनों से अपने बैंक अकाउंट से पैसे न तो निकालता है और नहीं डालता है, यानी कि लेन देन नहीं करता है, तो उन्हें उनका जो बैंक अकाउंट है वह बंद कर दिया जाता है। और जब तक वह केवाईसी नहीं कराते हैं, जी हाँ, बैंक की केवाईसी, बैंक अकाउंट की केवाईसी नहीं कराते हैं, तब तक उनका अकाउंट जो है वह बंद रहता है। इसलिए आपको केवाईसी करानी होगी, तभी आपका अकाउंट दोबारा से एक्टिव हो पाएगा, चालू हो पाएगा। उसके साथ ही आपको अपने बैंक अकाउंट में दोस्तों डीबीटी भी एक्टिव करानी होगी, उसके बाद ही आपको pension मिल सकेगी। रुकी हुई pension आपकी चाहे छः महीने की हो या फिर नौ महीने की हो, जितनी pension आपकी है वह आपको मिल जाएगी। वैसे तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा तीन हज़ार रुपये pension दी जाती है, लेकिन अगर आप यह तमाम कार्य करा लेते हैं तो आने वाली pension जो है वह आपको मिल जाएगी। यदि आपका कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं। ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।